हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल और इस कैप्सुल वीडियो में हम लॉगर्थम्स के बारे में पुढ़ेंगे लॉगर्थम्स क्या है उसका लॉट्राइशन कैसे करना है और यह वीडियो क्लास 9 और 10 और NTSC के करिकुलम को देखते हुए डवलप किया गया है तो इस में आपको थेर्टिकल पार्ट बिताए जाएगा और क्या-क्या इंपोर्टन फ्रमुलास है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा तो शुरू करते हैं आज का लिए वीडियो अब लॉगर्थम्स का जो आप मैंने लिखा हुआ है एक टूल है जो कि कॉम्प्लेक्स को सॉ तो यह रिष्यो की स्टडिन है जहां कि रिखी दिथरी मैं अब लॉक कि एकजएक डटेशन क्या है है जिस्सकि दल्टनेशन है को उटे बरिखेंगे थिटूर्थक्तिनैशे angefります करने होंगे पाल लोग करने होंगे तो हम देखेंगे एक वेल्यू हमेशा जिरो से बढ़िना चाहिए means A आपका रियल नुम्मर होना चाहिए ए बन के वरावन निंद होना चाहिए ठिक और B के वेल्यू भी जिरो से बढ़िना चाहिए अगर अगर आपका कोई बेस नहीं दिया है लोग बी रिखा हुआ है तो आपको यह एजियू कर लेना चाहिए कि यह बेस नहीं है लोग का एक वास माँ में चाहिए आप देखेंगे अले इसका मसला होता है लोग बेस ए यह एक्सपोनेशल है एक्सपोनेशल टर्वस करते हैं किन डिकेर होता है वह एक्सपोनेशल ही होती है यह लोग बेस टैन्स भी बेस आप ले रहे है और आपके मैंद्ध बेस नहीं तकि नेशेड आपका एक्सपोनेशल को फॉलो करती हैं अब देखेते हैं लॉगलिफम की दो फॉर्म होते हैं जो कि आप यूज करेंगी पहला का फॉर्म है लॉगलिफम अब यहां पर इस मैंधमेटिकल अगर फॉर्मुले को आप देखेंगे तो लिखा गया है लॉग बेस एक्वल टू एंड यहां पर एक बेस एंड पावर है अबतब करने में थे तो एक पावर एंड एकवल टू भी एक्वेशन फॉर्म को हम इंडेक्स फॉर्म या अब इक्टिकल इक्क्रेशण भी कहते ही है एक गश्राइं इस बाब एक अन न मतलब क्या होता है एक आपको अ तुमझ में आ गिया होगा लॉग बी इसका मतलब क्या है बी में एक का रिप्रिटीशन कितनी बार हो रहा है उसको हम लॉग से रिपर्जम करते हैं अब लॉग की डिफर्ट डिफर्ट प्रपर्टीज है इसके बारे को हम देखिए प्रपर्टीज आपके क्लास 9, 10 और अब इसके एक्जाम होगे इसनी प्रपर्टीज व्यूद होगी प्रप्रप्रेश को सॉल करने के लिए इसके प्रपर्टीज को मैं अबर करूंगा और इसके नेक्स वीडियो में कुछ प्रप्रबलर्स पर हां डिसक्रिशन करेंगे आप यह अबर्टीज वी अ ममलत्यच को म specially कि एक्टोंग भड़नोव धी एक्टोंग इसक्ट्यूर् दूसले प्रोपर्टी लॉग एक्स अग्मान वाई बेसे एक्वल टू लॉग एक्स माइनस लॉग वाई बेसे आप इसको एक दूसरे तरीके से भी लिखाता दर्ता है इसको हम इस प्रोपर्टीस के लिए भी उस करते हैं इसको मैं से एक सकते हैं लॉग एक्स क्रॉस वाई बेसे एक्वल टू एक्स प्लस वाई अब इसको इस तरीके से भी स्वार्व कर सकते हैं अब पर नेते हैं इसको तीसरी प्रोपर्टी है इसको मैं इसको करने के लिए आवे इस प्रोपर्टी इसको प्रोपर्टी है तो टेसे लिए तो कि आवे लिए जवे इसको प्रोपर्टी से ज़िए ठीके लिए वो इसमें किया है कि वो उपर कटा में इसको सब्सक्राइब रखा अपान जिस अदोनों में लॉक करें पेस है वो सेम रखा कि इस तरह भी आपको मेला प्रॉम तो आपको ऐसे यूस करना है इस प्रोपर्टी को डायक्टिव उट्लाइशन करना है अगर हमें बेस को नंबर को इंटर्चेंश करना है तो हम इस माथेमेटिकल आजा व्लिए से इंटर्चेंश दो सकते हैं नओ नेक्स बखने एक्स बेस से इकले तो एक्स इसको अगर प्रूफ करना चाहिए एक लेट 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 ए मैं तुनों तरफ सेम बेस का लॉग ले लीजे एक स्क्राउस और के बेसे हैं यह आपका बन हो जाएगा आपका बिशेगा यह अपर यह पुट आउट किया आपका राए आ है को सब्सक्राइब अब कर दो पर कवर अब कर रहा हूं कि अब आप कि अब आप कि अब कि कि अब पुछना दिया हो जैसे आपका नॉक बने पर दाया एडिया है तो आपको जिरूं करने चाहिए कि अब तो यह कुछ इंपोर्टन प्रपर्टी इस यह फॉर्मला करें यह लॉक्स के हैं जो कि आप प्रॉब्लम के सुल्विंग में आप इसका डायक्ति यूस्ट अब करते हैं तो नेक्स्ट व्यूडियो को देखेंगे कि इन प्रपर्टी का यूस करके हम कैसे लॉक्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करिएगा शेयर करिएगा और इस चैनल को ऐसे सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू